Hello student, good morning. This is your maths class और आज हम आपको पढ़ा रहे हैं चैप्टर फाइव। तो सभी बच्चे अपनी अपनी नोटबुक ओपन कीजिए, डेट मेंशन कीजिए और इससे पहले आप लोगों को लिखना है new book, new page open कीजिए, लिखिए syllabus for final exams. Okay, जो भी अब आप पढ़ेंगे वो आपके फाइनल एग्ज़ाम में आना है। तो अब आप लोगों को जो भी वर्क हम देंगे वो सिर्फ अपनी नोटबुक में लिखना है। इस प्रकार से आपको प्रैक्टिस भी हो जानी है और रिवीजन भी हो जाना है, ठीक है। तो सभी बच्चे अपनी अपनी नोटबुक में लिखिए डेट। फिर आज आपको पढ़ा रहे हैं चैप्टर फाइव में समिट ऑफ शेप्स का। शेप आप सभी बच्चों ने पढ़े हैं, solid shape and plane shapes. Plane shapes name सब बच्चों को लर्न होने चाहिए। क्या नेम है बच्चों? Plane shapes, square, S Q U A R E. पहले लिखिए प्लेन शेप, फिर स्पेलिंग लिखिए S Q U A R E, square. Second rectangle, R E C T A N G L E, rectangle. फिर लिखिए circle, C I R C L E, circle. अब लिखिए triangle, T R I A N G L E, triangle. बच्चों ये हैं प्लेन शेप्स। अब आप लोग उसी के नीचे अब लिखिए solid shapes. Solid shapes name, S O L I D solid, S H A P E S solid shapes name. Number एक cube, C U B E cube. Number two cuboid, C U B O I D. Three cylinder, C Y L I N D E R. Fourth cone, C O N E cone. And fifth sphere, S P H E R E. सभी बच्चों ने ये लिखा है। तो अब आपको ये plane shapes name and solid shapes name learn करनी है। ओके, तो बच्चों जैसे अब इनके हम एग्जाम्पल्स, कोन, कोन कैसे हो, इनके एग्जाम्पल्स कैसे होते हैं? कोन जिसमें जिसके एग्जाम्पल्स आपने देखे होंगे, बर्थडे कैप या आइसक्रीम। आइसक्रीम देखिए, आइसक्रीम कौन है ना, कौन आइसक्रीम सभी बच्चे खा लेते हैं, पसंद करते हैं। और इसी प्रकार से होती है, आप लोगों को समोसा भी बहुत पसंद है, पसंद है ना? यस, तो वो भी कैसा शेप में होता है? कौन शेप में होता है। हाँ, और इसमें क्या है, ये है बर्थडे कैप। बर्थडे कैप इसमें क्या है, अब आपको करना है कौन शेप पता हो गया, जिसमें कितने साइड्स होते हैं बच्चों? इसका प्लेन शेप होता है ट्रायंगल, जिसमें थ्री साइड्स होते हैं, लेकिन कोन में केवल वन कॉर्नर होता है। कितने कॉर्नर होते हैं? वन कॉर्नर। ओके, अच्छा, इसी प्रकार से अब हम देखेंगे स्फीयर। स्फीयर बच्चों जो जिसका प्लेन शेप होता है सर्कल, सर्कल का सॉलिड शेप होगा स्फीयर, जैसे फुटबॉल देखिए सभी बच्चों ने, अर्थ, अर्थ सभी बच्चों ने देखा है ना, जो आपके ऑफिस में भी रखा होता है ग्लोब, है ना, वो ठीक है। अब इसी प्रकार से स्फीयर का आपने पढ़ लिया। अब यहाँ पर लिखेंगे सिलेंडर। सिलेंडर बच्चों, सिलेंडर का शेप कैसा होता है? यस, उसमें जो है टू प्लेन शेप होते हैं और एक कर्व फेस होता है। टू प्लेन फेस और एक कर्व फेस। जैसे यहाँ पर एक कैंडल रखी है और एक कैन. आपके घर में बहुत सारे किचन में, मम्मी के किचन में बहुत सारे डिब्बे रखे होंगे, वो सभी किस शेप में होंगे? प्ले सिलेंडर शेप में होते हैं, है ना। अच्छा, इसी प्रकार से अब हम पढ़ते हैं क्यूब। क्यूब में जो शेप होता है बच्चों वो होता है डाइस, फॉर एग्जांपल डाइस और या फिर आइस क्यूब। हम्म, सभी बच्चों के घर में फ्रिज होगा तो फ्रिज में जो ट्रे होती है तो उसमें सभी स्क्वायर क्यूब के स्तर जैसी बनी रहती है, तो हम उसको कहते हैं आइस क्यूब, है ना। तो ये यहाँ पर दिया गया जो चार्ट है इसमें आप लोग फिल करेंगे। जैसे इस कोन में इन्होंने लिख दिया आइसक्रीम कोन और दूसरी क्या लिखी, बर्थडे कैप लिख लिया है ना बच्चों। इसी प्रकार से आप लोग और क्या लिख सकते हैं इसी में, अम्ब्रेला, जो कि बंद होते हैं ना अम्ब्रेला, उसको भी आप लिख सकते हैं। और इसी प्रकार से इस फेयर में बॉल लिख दीजिए, फुटबॉल लिख दीजिए, है ना। और यदि आपको और कुछ समझ में आता है तो वो कोई स्वीट्स भी लिख सकते हैं, ठीक। इसी प्रकार से सिलेंडर, सिलेंडर में क्या है बच्चों, सिलेंडर में आपने देखा कैंडल दिया है और कैन, ठीक है, सिलेंडर एंड जिसमें आपको लिखना है कैंडल एंड कैन. फिर क्यूब, क्यूब में लिखिए डाइस एंड आइस क्यूब। तो बच्चों यहाँ पर जो शेप दिए हैं ये दिए हैं आपको सॉलिड शेप्स। कौन से शेप्स दिए? सॉलिड शेप्स। तो अब आप सभी लोग इन शेप्स को लर्न कीजिए। और अब यहाँ पर आपको काउंट कर देखिए, ये नीचे आपको क्वेश्चन नंबर सी में प्लेन शेप्स हैं, जबकि क्वेश्चन नंबर बी में कौन से शेप है? Solid shape. Question number B में count the number of side of each shape has and write the number of inside the shapes. ठीक है, आपको यहाँ पर जो भी शेप्स दिए गए हैं उनके आप क्या काउंट करने हैं? साइड। तो आप बताएंगे आप लोग, जैसे फर्स्ट प्लेन शेप है rectangle, two opposite sides are equal. Okay, four sides होती हैं but two opposite sides are equal, इसे हम रेक्टेंगल कहते हैं और इसमें फोर साइड्स होती हैं। तो rectangle has four sides and four corners. इसी प्रकार से सेकेंड शेप है स्क्वायर। स्क्वायर को हम कैसे पहचानते हैं बच्चों? यस, इसमें फोर इक्वल साइड होती हैं। Square has four equal side and four corners. Okay, and triangle को किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं? ट्रायंगल में भी three sides and three corner. A triangle has three sides and three corner. इसी प्रकार से circle, circle has no sides no corner. Okay, तो आज आपने क्या लर्न करना है? Plane shapes and solid shapes name और साथ में उनके शेप्स को भी आइडेंटिफाई करना है। तो बच्चों अब आप लोग अपना वर्क कंप्लीट कीजिए एंड सेंड कीजिए। Bye bye, have a nice day.